इरिस्पेक्टिव फॉलिटिकल पार्टीज हम सब को एक संग बैठकर बात करना चाहिए कि तिर्पुरा में हमारे यूद को कैसे नौकरी दिया जाए मुझे लग रहा है कि अगर हम लोग सब एक संग अगरी कर सकते हैं कि अपना MLA का या MDC का सैलरी बढ़ाए अगर हम लोग बैठकर अगरी कर सकते हैं कि हमें फैसिलिटीज MLA और MDC और मंतरी का दिया जाए तो हम लोग एक संग क्यों नहीं बैठ सकते हैं और चर्चा करें कि एक uniform policy लेकर आए कि बात करे एक दूसरे से, चर्चा करे कि एक consensus लाए कि हम कैसे तुरुपुरा में job creation increase कर सके आज मैंने जो देखा है तुरुपुरा में सबसे बड़ा problem यूथ में बेरोजगारी है और अगर हम लोग अपने party के बारे नहीं सोच कर, हम लोग कुछ leaders, अलग-अलग party से भी हो अगर एक संग बैट कर, हम लोग एक policy के बारे बात करते हैं, जहां में हम लोग एक दूसरे से ना लड़के नौकरी को create करें हमारे youth के लिए, तो इससे सबका भला होगा अगर youth को नौकरी मिलेगा, तभी तूपरा आगे बढ़ सकता है और youth को अगर आप नौकरी नहीं देंगे, तो youth frustrated होकर, हमारा भविश्य, हमारा state का भविश्य, हमारा देश का भविश्य कहां जाएगा तो यह मेरा thinking है, मेरा सोच है, और मैं आशा करता हूँ कि अगर हमारा all party meeting हो सकता है violence को रोकने के लिए तो हमारा शायद all party meeting इसके लिए भी हो सकता है कि हम लोग तुरुपरा में एक संग बैठ कर बात करें और कैसे नौकरी को जादा दे सके हम अपने यूद को इसके बारे भी चर्चा करें This is my thinking, this is my thought I hope you will agree with what I am saying अगर आप मेरा बात को से agree करते हैं सहमत है तो प्लीज मुझे support कीजे मैं तुरुपरा में उन्नती लाना चाहता हूँ ना कि हर चीज में politics लाना चाहता हूँ हम भाई, thank you